हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Uday Online Classes में। दोस्तों ये मेरा मैथ है क्लास टेंथ के, जो प्रश्नावली एक दशमलव दो, इसमें हम पहला क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन है मेरा, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। मेरा पहला क्वेश्चन है यानी कि एक सौ चालीस, तो एक सौ चालीस का हमें अभाज्य गुणनखंड के रूप में हमें व्यक्त करना है। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन को हम बनाते हैं। एक के मेरा पहला है क्वेश्चन है मेरा एक सौ चालीस का अभाज्य गुणनखंड करना है। जैसे हम लोग बच्चा में बनाते थे लघुत्तम जैसा, उसी प्रकार हम इसको तोड़ेंगे। चलिए यहाँ पे हम हल करते हैं। एक सौ चालीस सबसे पहले दो से लगाएंगे, दो से हो जाएगा ये सत्तर हो जाएगा। फिर दो से लगाएंगे तो पैंतीस हो जाएगा। फिर पाँच से लगाएंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस। फिर सात से लगाएंगे, सात इकाई सात, ये हो गया। और इसको है ना एक सौ चालीस यहाँ लिखेंगे बराबर एक दो दो गुने दो गुने पाँच गुने सात। एक की तो वैल्यू है नहीं, क्योंकि किसी संख्या में एक से गुना करने पर संख्या उतना ही रहता है, जीरो को छोड़ के। यहाँ देखिए दो दो है तो दो के पावर दो, दो का स्क्वायर, पाँच एक है और सात एक है। ये मेरा अभाज्य गुणनखंड के रूप में आ गया, ये मेरा आंसर निकल कर आ गया। चलिए हम दूसरा क्वेश्चन को हम बनाते हैं। मेरा दूसरा क्वेश्चन है एक से छप्पन। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन एक से छप्पन है दूसरा को, इसको अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ना है। सबसे पहले इसको कितना से लगाएंगे, दो से लगाएंगे, दो सत्ते चौदह और एक दो आठ सोलह, ये हो गया। फिर दो से लगाएंगे, दो से दो तिहाई छः और दो नमा अठारह। फिर हम तीन से लगाएंगे, तीन से तीन इकाई तीन और तीन तिहाई नौ। फिर हम तेरह से लगाएंगे, तेरह इकाई तेरह, यानी कि हम एक सौ छप्पन को हम लिख सकते हैं एक दो, यानी कि दो गुने दो गुने तीन गुने तेरह, यानी कि दो का स्क्वायर गुने तीन एक है और तेरह भी एक है। ये मेरा फाइनली आंसर निकल कर आ गया। चलिए अब तीसरा क्वेश्चन को हम देखते हैं।
तीसरा नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे अड़तीस पच्चीस यानी कि तीन हजार आठ सौ पच्चीस है, अड़तीस सौ पच्चीस, तो अड़तीस सौ पच्चीस का हम गुणनखंड करेंगे। सबसे पहले गुणनखंड करेंगे, अंत में पाँच है तो दो से तो कटेगा नहीं। चलिए हम इसको लगाते हैं कितना, तीन से लगाते हैं, तीन से कट जाएगा, तीन इकाई तीन, तीन दूना छः, दो तीन सत्त इक्कीस और तीन पचे पंद्रह, ये हो गया। फिर हम लगाते हैं तीन से, तीन चौका बारह, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, ये हो गया। और लगाते हैं पाँच से, पाँच इकाई पाँच, सॉरी पाँच इकाई पाँच नहीं होगा, पाँच अट्ठे चालीस होगा और ये दो हो जाएगा, पाँच पचे पच्चीस, ये हो गया। और फिर हम लगाते हैं पाँच से, सत्रह पचे पचासी, फिर हम लगाते हैं सत्रह से, सत्रह इकाई सत्रह, ये हो गया। हम लिखते हैं अड़तीस पच्चीस, अड़तीस पच्चीस, तो इसका अभाज्य गुणनखंड क्या है, तीन गुने तीन, तीन गुने तीन गुने पाँच गुने पाँच गुने सत्रह, तीन गुने तीन है तो तीन के स्क्वायर हो जाएगा, पाँच गुने पाँच है तो पाँच के स्क्वायर हो जाएगा और गुने सत्रह एक है। ये मेरा आंसर आ गया। और चलिए हम चौथा क्वेश्चन को बनाते हैं। मेरा चौथा क्वेश्चन है, ये है मेरा पाँच हजार पाँच है। चौथा क्वेश्चन है मेरा पाँच हजार पाँच, ये है। इसको अभाज्य गुणनखंड तोड़ना है। सबसे पहले इसको हम लगाएंगे पाँच से, पाँच इकाई पाँच, जीरो जीरो और एक, पाँच इकाई पाँच, ये हो गया। और फिर हम इसको लगाएंगे, ये सात से कटेगा तो सात इकाई सात और ये तीन तीस, सात चौका अट्ठाईस, दो एक इक्कीस, सात तीन इक्कीस, ये हो गया। और फिर हम लगाएंगे, ये लगाएंगे अब ग्यारह से लगाते हैं, ग्यारह इकाई ग्यारह घटेगा तीन और तीन तैंतीस, तो ग्यारह तिहाई तैंतीस हो गया, यानी कि मेरा। अब हम तेरह से लगाएंगे तो तेरह इकाई तेरह, ये हो गया, यानी कि पाँच हजार पाँच, बराबर पाँच गुने सात, पाँच गुने सात गुने ग्यारह गुने तेरह, ये मेरा आंसर है। और चलिए फ्रेंड्स, एक मेरा और क्वेश्चन है जो पांचवा में लास्ट में है, यही एक के पाँच नंबर क्वेश्चन में मेरा क्वेश्चन है सात हजार चार सौ उनतीस, यानी कि सात हजार चार सौ उनतीस, इसको अभाज्य गुणनखंड हमें करना है। तो सात हजार चार सौ उनतीस इसको हम लगाएंगे डायरेक्ट, एक कटेगा सत्रह से कटेगा, पीछे कोई पहरा से कटेगा नहीं, नीचे से लगाते सत्रह चौका अड़सठ, सत्रह चौका अड़सठ कितना हो जाएगा दो चार छः बासठ, सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह तिया इक्यावन ये हो जाएगा नौ दो ग्यारह एक सौ उन्नीस, तो सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस ये हो गया। और फिर लगाएंगे कितना से, अब ये उन्नीस से कटेगा, उन्नीस दूना अड़तीस ये हो जाएगा, और ये पाँच, पाँच पर सात संतावन, तो उन्नीस तिया संतावन। फिर हम लगाते हैं तेईस से, तेईस इकाई तेईस ये हो गया। तो इसका अभाज्य गुणनखंड क्या हो गया चौहत्तर सौ उनतीस है। इसका अभाज्य गुणनखंड क्या सत्रह गुने उन्नीस गुने तेईस, सत्रह गुने उन्नीस और गुने तेईस, ये मेरा आंसर है। आगे हम बनाते हैं, ये मेरा पहला के पूरा क्वेश्चन बन गया है फ्रेंड्स, ये मेरा पहला क्वेश्चन बन गया है। और चलते हैं दूसरा क्वेश्चन के। मेरा क्वेश्चन है पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात कीजिए। यानी कि जो युग्म जो दिया हुआ है जोड़ा में, उसको हमें एच सी एफ और एल सी एम हमें निकालना है, तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुण एल सी एम होता है। दो के मेरा पहला क्वेश्चन है, संख्या है मेरा छब्बीस और इक्यानवे, छब्बीस और इक्यानवे है, तो इसका हम गुणनखंड करेंगे। छब्बीस का गुणनखंड होगा, दो से लगाते हैं तेरह दूना छब्बीस, फिर तेरह से लगाते हैं तेरह इकाई तेरह, यानी कि छब्बीस को हम लिख सकते हैं दो गुने तेरह और इक्यानवे का गुणनखंड। ऐसा ही आपको परीक्षा में करना है, सो करना है। तेरह सत्ते इक्यानवे होता है और तेरह से तेरह इकाई तेरह, ये हो गया।
इक्यानवे बराबर लिख सकते हैं सात गुने तेरह, ये हो गया। अब हम सबसे पहले एच सी एफ निकालते हैं। एच सी एफ में क्या होता है, जो दोनों में कॉमन हो और जिसका पावर छोट हो वो हम लेते हैं। दो इसमें है इसमें नहीं है, दो कॉमन नहीं है छोड़ देंगे। सात इसमें है इसमें नहीं है, सात कॉमन नहीं है छोड़ देंगे। और तेरह देखिए दोनों में है और पावर कम वाला लेंगे, तो यहाँ पावर बराबर है तो चलिए हम एक ले लेते हैं, कोई भी एक ले लेते हैं। चलिए एक तेरह ये हो गया, ये मेरा एच सी एफ आ गया। एल सी एम में देखिए क्या होता है, एल सी एम में होता है जो दोनों में कॉमन हो और बारह वाला पावर लेते हैं, और जो कॉमन नहीं है वो भी ले लेते हैं। जैसे दो इसमें कॉमन नहीं है तो दो भी ले लिए, सात इसमें कॉमन है इसमें है तो सात भी ले लिए, तेरह दोनों में है और जिसका पावर अधिक रहेगा तो अधिक नहीं है बराबर है तो एक ले लिए, दोनों में से कोई एक, ये हो गया। और तेरह सत्ते इक्यानवे, इक्यानवे को दुगुना करेंगे तो क्या होगा, इक्यानवे गुने दो तो हो जाएगा दो और नौ दूना अठारह, यानी कि एक सौ बिरासी आ गया। ये हमें एल सी एम कितना आ गया, एक सौ बिरासी। और हमें जांच करना है, जांच करना है कि इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल एच सी एफ गुने एल सी एम होता है। तो यहाँ पे लिखते हैं जांच, आपको परीक्षा में इसी तरह बनाना है सेम टू सेम। दो संख्याओं का गुणनफल कहता है, तो यहाँ पे लिखते हैं दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुने एल सी एम, ये हो गया। ये फार्मूला में भी यूज होता है, ये सूत्र के भी काम करता है, इसको सूत्र में भी यूज कर सकते हैं। तो दो संख्याओं का गुणनफल, तो मेरा संख्या क्या है, संख्या एक छब्बीस है और एक इक्यानवे है। यहाँ पे लिखते हैं गुणनफल इसका करना है, यानी कि छब्बीस गुने इक्यानवे बराबर क्या हो जाएगा एच सी एफ गुने एल सी एम। तो हमें एच सी एफ कितना है, एच सी एफ आया तेरह और एल सी एम आया एक सौ बिरासी, तो इसको लिख सकते हैं तेरह गुने एक सौ बिरासी, ये हो गया। इसको गुना करते हैं, छब्बीस में इक्यानवे से गुना करते हैं, ये हो जाएगा छः, इस ये हो जाएगा नौ छक चौवन, ये हो जाएगा दो, दो नमा अठारह, छः छः आठ पाँच तेरह, हो जाएगा दो, यानी कि तेईस छियासठ आ गया इधर बराबर। अब हम एक सौ बिरासी में तेरह से गुना करते हैं, डायरेक्ट हम गुना कर लेते हैं। तेरह दूना छब्बीस के छः हाथ में दो, तेरह आठ एक सौ चार, एक सौ चार पाँच और छः, एक से छः, एक से छः ऐसे लिखा जाता है तो हासिल मेरा दस हो गया। तेरह इकाई तेरह दस तेईस, यानी कि तेईस छियासठ ये भी हो गया। यहाँ पे देखिए ये दोनों बराबर आ गया, यानी कि जांच हो गया। लिखेंगे जांच, ये मेरा प्रूव्ड हो गया। ये तो आंसर है नहीं, ये मेरा जांच है। तो ऐसा ही आपको पहला सवाल बनाना है। इसी तरह मेरा दो तीन और चार, दो तीन भी है, यानी कि दो और तीन इसी तरह है। चलिए हम दूसरा क्वेश्चन बनाते हैं, पाँच सौ दस और बिरानवे। मेरा क्वेश्चन है दूसरा, पाँच सौ दस और बिरानवे है। तो सबसे पहले पाँच सौ दस का हम गुणनखंड करेंगे। सबसे पहले दो से लगाते हैं, दो दूना चार, एक ग्यारह, दो पंचे दस और दो पंचे दस, ये हो गया। और हम पाँच से लगाएंगे, पाँच पच्चीस पच्चीस और पाँच इकाई पाँच, ये हो गया। तीन से लगा देते हैं, तीन से सत्रह से और सत्रह इकाई सत्रह, ये हो गया। यानी कि पाँच सौ दस बराबर क्या लिख सकते हैं, दो गुने तीन गुने पाँच, क्रम से लिखते हैं, दो गुने तीन गुने पाँच और गुने सत्रह। और हम बिरानवे का गुणनखंड करते हैं, दो से दो चौका आठ, दो छक बारह, फिर दो से लगाते हैं तेईस दूना छियालीस, फिर दो से लगाते हैं दो इकाई दो, ये हो गया। यानी कि बिरानवे बराबर दो गुने दो गुने तेईस, दो गुने दो गुने तेईस, ये हो गया। और दो के स्क्वायर लिखेंगे गुने तेईस, ये हो गया। एक मेरा ए हो गया और एक मेरा ए हो गया। ये दोनों में हमें, दोनों के प्रयोग से हमें एल सी एम और एच सी एफ निकालना है। सबसे पहले हम एच सी एफ निकालते हैं। तो एच सी एफ क्या बोले हैं, जो दोनों में कॉमन होगा और जिसका पावर छोट होगा वो हम लेते हैं। यहाँ पे देखिए दो इसमें है, इसमें भी है, दोनों में पावर किसका छोट है, ए है, क्योंकि पावर इसका एक है तो ए ले लेंगे। और बाकी बात कोई संख्या मिलता नहीं है, दोनों में कॉमन कोई है नहीं, तो यानी कि मेरा आंसर हो गया दो एच सी एफ।
आगे हम एल सी एम निकालेंगे, एल सी एम निकालेंगे। एल सी एम मेरा क्या होता है कि जो दोनों में कॉमन हो जिसका पावर अधिक हो वो हम लेते हैं। तो दो इसमें भी है इसमें भी है, पावर अधिक इसका है तो दो के स्क्वायर गुने, और जो कॉमन है वो सब हम लिख देंगे। तो सारे के सारे कॉमन है तो सभी हम लिख देंगे। तीन गुने पाँच गुने सत्रह, तीन गुने पाँच गुने सत्रह गुने तेईस, ये हो गया। इसको हम गुना करके हम आंसर यहाँ पे लिख देंगे। तो इसको गुना करने पर कितना आएगा, तेईस चार सौ साठ आएगा। ये मेरा लघुत्तम का आंसर है। और चलिए हम जांच हम करते हैं। दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुने एल सी एम। तो दो संख्या मेरा क्या है, एक संख्या पाँच सौ दस है और एक बिरानवे है, तो इसको हम गुना करेंगे। दो संख्याओं का गुणनफल है तो हो जाएगा पाँच सौ दस गुने बिरानवे बराबर एच सी एफ गुने एल सी एम। तो एच सी एफ मेरा क्या दो है और एल सी एम तेईस चार सौ साठ। इसको गुना करेंगे, पाँच सौ दस में बिरानवे से गुना करते हैं, रफ में काम करते इधर आपको इधर ऐसे लिख देना परीक्षा में रफ वर्क, यानी कि पाँच सौ दस गुने बिरानवे और दो दूना चार, यानी कि छियालीस नौ सौ बीस। और इसको भी गुना करने पर छियालीस नौ सौ बीस आया है। ये दोनों मेरा बराबर है, इसलिए इसकी जांच मेरा हो गया। चलिए अब हम तीसरा क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। इसी का मेरा तीसरा है तीन सौ छत्तीस और चौवन है। यहाँ पे लिखते हैं तीन सौ छत्तीस और चौवन, तीन सौ छत्तीस और चौवन है। तो सबसे पहले तीन सौ छत्तीस का हम क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे। सबसे पहले दो से लगाएंगे, दो इकाई दो, दो छक बारह और दो अठे सोलह, फिर दो से लगाएंगे दो अठे सोलह और दो चौका आठ, फिर दो से लगाएंगे दो चौका आठ और दो दूना चार, फिर दो से लगेगा इक्कीस दूना बयालीस, फिर तीन से तीन सात इक्कीस, फिर सात से सात इक्कीस सात। ये मेरा हो गया इसका अभाज्य गुणनखंड तेईस। ये हो जाएगा तीन से छत्तीस का हो जाएगा एक दो तीन चार, यानी कि दो के पावर चार गुने तीन गुने सात गुने तीन गुने सात। और चौवन के करते हैं, दो से लगाते हैं सत्ताईस दूना चौवन होता है, तीन नमा सत्ताईस, फिर तीन से तीन तीन नौ, फिर तीन से तीन इकाई तीन, यानी कि चौवन को हम लिख सकते हैं दो के पावर एक और तीन के पावर तीन, ये हो गया। और चलिए हम एच सी एफ इसका हम देखते हैं। एच सी एफ क्या होता है, जो दोनों में कॉमन हो और जिसका पावर कम है वो हम लेते हैं। तो दो के पावर चार है और दो के पावर एक है, तो पावर किसका कम है, इसका कम है, ये लेते हैं दो के पावर एक गुने, ये दोनों में देखिए एच सी एफ में पावर कम होगा और मिलता रहेगा वो संख्या का, यानी कि तीन के पावर एक है, तीन के पावर तीन है, तो इसका पावर कम है तो ये हम ये ले लेंगे, यानी कि तीन के पावर एक, और जो नहीं मिलता उसको हम छोड़ देंगे, उसको हम नहीं लेंगे, यानी कि तीन दूना छः, मेरा एच सी एफ कितना आ गया, छः निकल कर आ गया। फाइनली मेरा एक आंसर आ गया। और हमें एल सी एम निकालना है। एल सी एम में क्या होता है, जो दोनों में कॉमन हो और पावर अधिक वाला, तो ये ले लेंगे दो के पावर चार, और ये दोनों में ये ले लेंगे, इसका पावर अधिक है, और जो नहीं मिलता वो भी ले लेंगे, यानी कि दो के पावर चार हो जाएगा सोलह और गुने सत्ताईस, तीन के क्यू सत्ताईस गुने सात, तो इसको गुना करेंगे तीन हजार चौबीस आ जाएगा। ये मेरा एल सी एम का आंसर है। तो चलिए इसको हम जांच करते हैं। जांच में क्या है, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुने एल सी एम, यानी दो संख्या कौन कौन है मेरा, गुना करेंगे तीन सौ छत्तीस गुने चौवन बराबर एच सी एफ गुने एल सी एम, यानी कि छः गुने तीस चौबीस, छः गुने तीस चौबीस, ये दोनों आपस में बराबर आना चाहिए गुना करने पर। चलिए हम गुना करते हैं, तीन सौ छत्तीस में चौवन से गुना करते हैं, चार छक चौबीस के चार हाथ में दो, चार तीन बारह, तेरह चौदह हाथ में एक, चार तीन बारह एक तेरह, पाँच छक तीस हाथ में तीन, पाँच तीन पंद्रह, तीन अठारह, पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, चार हो जाएगा चार और आठ तीन ग्यारह, और ये हो जाएगा सात एक आठ और एक, यानी कि अठारह एक सौ चौवालीस आ गया। दोनों को गुना करने पर कितना आ गया, अठारह एक सौ चौवालीस। और इसको गुना करेंगे तीस चौबीस में छः से गुना करेंगे, छः चौका चौबीस, छः दूना बारह, तेरह चौदह, हाथ में एक जीरो और एक हो गया, और छः तिरी अठारह, यानी कि अठारह एक सौ चौवालीस आ गया। यानी कि देखिए दोनों बराबर है तो मेरा जांच हो गया, जांच हो गया, यानी कि दोनों आपस में बराबर है, यानी कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुने एल सी एम होता है। ये हो गया मेरा। अब चलते हैं फ्रेंड्स, हम तीसरा क्वेश्चन के लिए चलते हैं। मेरा तीसरा क्वेश्चन ये है कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात कीजिए। यानी कि तीसरा क्वेश्चन में तीन गो संख्या है और उसका हमें एच सी एफ और एल सी एम निकालना है। तो चलिए हम बनाते हैं। संख्या है बारह, पंद्रह और इक्कीस, बारह, पंद्रह और इक्कीस। इसका हम सबसे पहले गुणनखंड करेंगे, अभाज्य गुणनखंड। तो हम बारह के अभाज्य गुणनखंड क्या कर सकते हैं, इस साइड हम बता देते हैं। दो छक बारह, दो से दो तिहाई छः, फिर तीन से तीन इकाई तीन, यानी कि बारह को हम लिख सकते हैं दो के पावर दो गुने तीन और पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड डायरेक्ट मेरे तीन से लगा तीन पच्चीस पंद्रह और पाँच से पाँच के पाँच, यानी कि पंद्रह को हम लिख सकते हैं तीन गुने पाँच। और हम इक्कीस का बनाएंगे, इक्कीस का अभाज्य गुणनखंड तीन से लगाएंगे तीन सात इक्कीस और सात से लगाएंगे सात इक्कीस सात, यानी कि हम इक्कीस को हम लिख सकते हैं तीन गुने सात। ये हो गया। हम इसका हम सबसे पहले एच सी एफ निकालेंगे। इसका हम एच सी एफ निकालेंगे तो एच सी एफ देखते हैं जो तीनों में कॉमन होगा और पावर जिसका कम होगा वो हम लेते हैं। तो दो तो है नहीं सब में और तीन है तो पावर सब में एक ही है, तो हम यहाँ तीन इकाई तीन, यानी कि एक मेरे एच सी एफ आ गया। और एल सी एम में देखिए, एल सी एम में क्या होता है, जो तीनों में कॉमन हो पावर बड़ा वाला लेंगे, तीनों में कॉमन हो और पावर बड़ा वाला लेंगे, और जो कॉमन नहीं हो वो भी हम लिख देंगे। तो तीनों में कॉमन है तीन और पावर समान है तो एक तीन रहेगा और और जो नहीं वो भी लिख देते हैं। तो दो के पावर दो हो गया गुने पाँच गुने सात गुने पाँच गुने सात, इसको हम गुना करेंगे, यानी कि दो दूना चार, चार तीन बारह, बारह पंचे साठ हो जाएगा और साठ में सात से गुना करेंगे तो छः सत्ते बयालीस, यानी कि चार सौ बीस मेरा ये आगे एल सी एम। तो चलिए हम दूसरा क्वेश्चन को हम देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन मेरा क्या है, दूसरा क्वेश्चन है सत्रह तेईस उनतीस, सत्रह कॉमा तेईस और क्या है और उनतीस है, हल यहाँ लिखना है। सत्रह को हम लिख सकते हैं सत्रह गुने एक और तेईस को लिख सकते हैं तेईस गुने एक और उनतीस को लिख सकते हैं उनतीस गुने एक, ये हो गया। तो इसका हमें एच सी एफ निकालना है, तो एच सी एफ तीनों में कॉमन होगा और पावर समान है तो हम एक ही ले लेते हैं। ये मेरा एच सी एफ हो गया। और एल सी एम क्या हो जाएगा, एल सी एम ये साइड बना देते हैं, एल सी एम हो जाएगा जो तीनों में कॉमन होगा और पावर अधिक वाला लेंगे तो इसमें तो है नहीं, सब अलग अलग है, तो सारे के सारे हम लिख देंगे, यानी कि सत्रह गुने तेईस गुने उनतीस। इसको सबका हम गुना करेंगे तो गुना करने पर मेरा एल सी एम कितना आ जाएगा, एल सी एम इसका आ जाएगा ग्यारह ग्यारह सौ उनचालीस। ये मेरा एल सी एम का आंसर है। चलिए एक और मेरा क्वेश्चन है, इसका लास्ट क्वेश्चन है, तीसरा तीसरा नंबर मेरा क्वेश्चन है कि आठ नौ और पच्चीस का हमें एल सी एम और एच सी एफ निकालें। आठ नौ पच्चीस, आठ कॉमा नौ और पच्चीस, ये हो गया। तो आठ के लिख सकते हैं दो गुने दो गुने दो, यानी कि दो के पावर दो, क्या सॉरी दो के पावर तीन होगा। और नौ को हम लिख सकते हैं तीन गुने तीन, यानी कि तीन के पावर दो। और पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं पाँच गुने पाँच, यानी कि पाँच के पावर दो, ये हो गया। तो इसका हम एच सी एफ सबसे पहले निकालेंगे। तो एच सी एफ में क्या होता है, जो तीनों में कॉमन होगा, तो तीनों में तो कॉमन कुछ है नहीं, तो सब के हम गुना में हम एक कर देते हैं, क्योंकि किसी भी संख्या में एक से गुना करने पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो मेरा एच सी एफ एक हो गया, कुछ कॉमन नहीं रहता है तो एक होता है। और एल सी एम देखिए क्या होता है, एल सी एम में सारे के सारे हम गुना कर देंगे, यानी कि दो के क्यू गुने तीन के स्क्वायर गुने पाँच के स्क्वायर, यानी कि नंबर है मेरा आठ गुने नौ गुने पच्चीस, यानी कि पच्चीस चौका से पच्चीस अट्ठे दो से, तो दो से में हम नौ से गुना करेंगे, दो से में नौ से तो नौ दूना अठारह और अठारह पर दो गो जीरो, यानी कि अठारह सौ, ये मेरा एल सी एम आ गया। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम एक और क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। मेरा चौथा नंबर क्वेश्चन है, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे मेरा चौथा नंबर क्वेश्चन है दोस्तों। मेरा क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है कि एच सी एफ तीन सौ छः छः से संतावन का नौ दिया है, तो हमें एल सी एम इसका निकालना है। यानी कि दो संख्या दिया हुआ है, एक संख्या ए है बी है, दो संख्या दिया हुआ है, इसका एच सी एफ नौ है। तो लिखते हैं पहला संख्या क्या है? पहला संख्या है तीन सौ छः और दूसरा संख्या क्या दिया हुआ है? छः से संतावन। इसका हमें एच सी एफ दिया हुआ है कितना? एच सी एफ नौ दिया हुआ है, तो हमें एल सी एम पता करना है, ये हमें पता करना है। तो हम जानते क्या है, अभी इससे पहले सवाल बनाए थे उसमें आया हुआ था कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुने एल सी एम होता है। तो यहाँ पे लिखते हैं दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुने एल सी एम ये होता है। तो दो संख्या मेरा कौन है? एक है ए और एक है ए, यानी कि तीन से छः गुने छः से संतावन, तीन से छः गुने छः से संतावन बराबर H C F. H C F तो दिया हुआ है नौ और हमें एल सी एम पता करना है ए, तो एल सी एम बराबर नौ इधर गुना में इधर गया तो भाग में आ जाएगा, तो इसको बटे में हम भाग कर देंगे, यानी कि तीन से छः गुने छः से संतावन भागा नौ, नौ से इसको काटेंगे नौ तीन सत्ताईस, तीन छः नौ चौका छत्तीस, यानी कि चौंतीस गुने छः से संतावन बराबर एल सी एम। इसको गुना करेंगे तो हमें एल सी एम आ जाएगा। चलिए हम गुना कर लेते हैं। छः से संतावन गुने चौंतीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंचे बीस, इक्कीस बाईस, हाथ में दो, चार छः चौबीस, पच्चीस छब्बीस हो गया, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह, सोलह सत्रह, हाथ में एक, तीन छः अठारह, एक उन्नीस, आठ तीन सात छः तेरह, नौ दो ग्यारह, एक बारह, ये हो जाएगा दो, कितना आ गया बाईस हजार तीन सौ अड़तीस आ गया। एक बार चेक कर लेते हैं, आठ ये हो जाएगा तीन, सात छः तेरह, नौ दो ग्यारह, एक बारह, ठीक है, कितना है बाईस हजार तीन सौ अड़तीस, ये मेरा एल सी एम आ गया।
फाइनली ये मेरा आंसर है। फ्रेंड्स आगे मेरा पांचवा नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृतिक संख्या n के लिए संख्या छह के पावर n अंक शून्य पर समाप्त हो सकती है। माने कोई भी प्राकृतिक संख्या n है, n माने कोई मेरा नेचुरल नंबर है, तो इस पर छह के पावर कोई संख्या रहेगा तो क्या ये संख्या जीरो पर समाप्त हो सकती है, ये हमें बताना है, जांच करना है कि होगा कि नहीं होगा। ये मेरा चौथा नंबर क्वेश्चन है। पांचवा नंबर है, कोई संख्या शून्य पर समाप्त होगा, यानी कि छह के पावर एन अंक जहाँ नेचुरल नंबर है एन, तो शून्य पर समाप्त होगा। कहाँ होगा? शून्य पर समाप्त। ये हमें चेक करना है कि शून्य पर समाप्त होगा कि नहीं, ये ये हम समझने के लिए लिख दिए हैं। तो देखिए कोई संख्या शून्य पर समाप्त कब होगा? जब उसके अभाज्य गुणनखंड में संख्या दो और पाँच रहेगा, दो गुने पाँच रहेगा, क्योंकि दोनों का गुना करने पर दस आता है, तो दस में किसी भी संख्या से गुना करेंगे तो उसके अंत में तो जीरो रह भी करेगा, तो इसीलिए उसका अभाज्य गुणनखंड में दो हर हाल में दो और पाँच दोनों रहना चाहिए, दोनों में से कोई एक रहेगा तो वो नहीं होगा, शून्य पर समाप्त नहीं होगा। जैसे कि देखिए हम बता देते हैं बारह, बारह शून्य पर समाप्त नहीं है और इसका अभाज्य गुणनखंड कीजिएगा तो दो गुने दो गुने तीन आ गया। इसमें अगर पाँच रहता, चलिए हम पाँच अपना मन से अगर हम दे देते हैं नीचा पे, यहाँ पे हम दे देते हैं, देखिए शून्य पर समाप्त हो जाएगा। दो गुने दो गुने तीन, इसमें तो दो तो है लेकिन पाँच नहीं है, इसलिए शून्य पर समाप्त नहीं हुआ है। वो हम अपना मन से पाँच दे देते हैं, तो देखिए दो और पाँच दोनों इसमें आ गया है, इसलिए शून्य पर समाप्त हो जाएगा। इसको हम चलिए गुना करते हैं, दो दूना चार, चार तीन बारह, बारह पंचे साठ, यानी कि साठ आ गया, यानी कि जीरो शून्य पर समाप्त हो गया। तो हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि किसी भी संख्या के अभाज्य गुणनखंड में दो और पाँच रहने पर वो संख्या शून्य पर समाप्त होता है। तो हम क्वेश्चन बनाएंगे, ये रफ वर्क करके हम आपको समझा दिए हैं, आपको परीक्षा में यहाँ से हल करना है। लिखना है कि जिस संख्या के अभाज्य गुणनखंड में जिस संख्या के अभाज्य गुणनखंड में जिस संख्या के अभाज्य गुणनखंड में संख्या संख्या दो व पाँच उपस्थित हो उपस्थित हो वह संख्या शून्य पर समाप्त होगा, शून्य पर समाप्त होगा। ये आपको लिख देना है, जो हम बताए हैं वही हम यहाँ पे लिख दिए हैं। आपको इस प्रकार लिखना है कि जिस संख्या के अभाज्य गुणनखंड में संख्या दो और पाँच उपस्थित हो, दोनों उपस्थित रहना चाहिए, दो और पाँच उपस्थित हो, वह संख्या शून्य पर समाप्त हो जाएगा। तो मेरा क्वेश्चन है कि छः के पावर एन अंक शून्य पर समाप्त होगा, एन कोई नेचुरल नंबर, कोई नंबर ले लेंगे उसका गुना करेंगे तो क्या खत्म हो सकता है। चलिए हम यहाँ पे हम बनाते हैं, यानी कि छः के पावर एन है तो इसको हम गुणनखंड में क्या लिख सकते हैं, छः को हम लिख सकते हैं दो गुने तीन के पावर एन, ये हो गया। अब हम इसको लिख सकते हैं, अलग अलग पावर हम दे देते हैं, होल पावर है तो दो के पावर एन गुने तीन के पावर एन। यहाँ पे देखिए दो उपस्थित है लेकिन पाँच यहाँ पे गायब है, इसलिए कभी भी ये संख्या शून्य पर समाप्त नहीं होगा। कितना भी गुना कर लीजिए, एन कोई भी नेचुरल नंबर ले लीजिए, शून्य पर समाप्त नहीं होगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे छः के पावर एन के अभाज्य गुणनखंड में, छः के पावर एन के अभाज्य गुणनखंड में पांच संख्या नहीं है, पांच संख्या नहीं है, पांच संख्या नहीं है, समझे। उसके बाद लिख देना पांच संख्या नहीं तो शून्य पर समाप्त नहीं होगा, तो लिखेंगे अतः, अतः इसके बाद क्वेश्चन में लिख देना है, क्वेश्चन जो कहता है वो लिख दीजिए। उसके बाद लिखेंगे अतः किसी प्राकृतिक संख्या n के लिए संख्या छः के पावर एन अंक शून्य पर समाप्त नहीं हो सकता है। यहाँ से यहाँ से आपको क्वेश्चन लिख देना है पूरा, सेम टू सेम आंसर यही है। लिखेंगे अतः अतः किसी प्राकृतिक संख्या, अतः किसी प्राकृतिक संख्या n के लिए, n के लिए छः के पावर एन अंक शून्य पर समाप्त नहीं होगा। सिर्फ नहीं आपको जोड़ देना है, ये आपको जोड़ देना है, नहीं होगा। ये मेरा फाइनली आंसर आ गया। इतना काम आपको कर देना है, परीक्षा में आपको फुल नंबर देगा, एक नंबर भी नहीं कटेगा। क्या करना है ये तो हम बता दिए हैं कि कोई भी संख्या शून्य पर समाप्त होने के लिए उसके गुणनखंड में दो और पाँच दोनों रहना चाहिए, क्योंकि दो और पाँच को गुना करने से दस आता है और किसी भी संख्या में दस से गुना करने पर वो लास्ट में जीरो रहता है, इसलिए शून्य पर समाप्त होने के लिए दो और पाँच दोनों रहना चाहिए। यहाँ पे हम लिख दिए, उसी को हम भाषा में लिख दिए हैं।
कि जिस संख्या के अभाज्य गुणनखंड में संख्या दो और पाँच उपस्थित हो वह संख्या शून्य पर समाप्त होगा। तो हम इस संख्या है तो इसका हम अभाज्य गुणनखंड किए हैं छः के दो गुने तीन और इसका होल पावर एन है, तो इसमें दो गुने तीन है, इसमें पाँच गायब है। अगर पाँच रहता तो शून्य पर समाप्त हो जाता, लेकिन इसमें नहीं है। तो इसमें लिखेंगे छः के पावर एन के अभाज्य गुणनखंड में पाँच संख्या नहीं है, जो नहीं वो हम लिख दिए हैं क्योंकि इसके अभाज्य गुणनखंड किए हैं तो इसमें पाँच संख्या नहीं है। अतः किसी प्राकृतिक संख्या एन के लिए छः के पावर एन अंक शून्य पर समाप्त नहीं होगा। ये मेरा आंसर हो गया। चलिए फ्रेंड्स हम छठा क्वेश्चन को हम देखते हैं। छठा क्वेश्चन है छः नंबर, व्याख्या कीजिए कि सात गुने ग्यारह गुने तेरह प्लस तेरह और सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक प्लस पाँच भाज्य संख्या क्यों है। मतलब ये संख्या और ये संख्या भाज्य संख्या क्यों है, ये हमें व्याख्या करके बताना है। तो हम भाज्य संख्या किसे कहते हैं हम जानते हैं। हम जानते हैं कि भाज्य संख्या वैसी संख्या को कहते हैं जिसका दो या दो से अधिक गुणनखंड हो, यानी उस संख्या का टुकड़ा हो हो सकता है। जैसे कि देखिए यहाँ पे उसका टुकड़ा हो सकता है, जैसे कि दो गुने तीन, ये मेरा भाज्य संख्या है क्योंकि इसका दो को टुकड़ा है, और इसका टुकड़ा नहीं हो सकता है सिर्फ जैसे कि हम लिखते हैं सात, तो इसको अलग अलग तो हम नहीं कर सकते हैं। सात में एक से गुना करेंगे तो एक से तो हम सब में गुना कर सकते हैं, इसमें भी कर सकते हैं, समझे। तो ये सात मेरा अभाज्य संख्या है। जैसे तीन है तो ये मेरा अभाज्य संख्या भाज्य संख्या नहीं है क्योंकि इसका गुणनखंड एक ही आता है। क्या बोले भाज्य संख्या में? भाज्य संख्या में बोले हैं वैसी संख्या जिसका गुणनखंड दो या दो से अधिक हो, वैसी संख्या भाज्य संख्या होती है। तो चलिए हम चेक करते हैं, इसका गुणनखंड में दो टुकड़ा आ जाएगा वो मेरा भाज्य संख्या होगा। तो मेरा क्वेश्चन में क्या है, सात गुने ग्यारह गुने तेरह। क्वेश्चन है सात गुने ग्यारह गुने तेरह और प्लस का तेरह है, और और है एक और है सात गुने छः पाँच चार तीन दो एक, उसके बाद प्लस पाँच है, यानी कि सात से शुरू करना है और हमें छः पाँच और चार और तीन और दो और एक और प्लस पाँच है, यानी कि सात छः पाँच चार तीन दो एक प्लस पाँच ये हो गया। यानी कि ये संख्या और ये संख्या है ना भाज्य संख्या है, और क्यों है ये हमें व्याख्या करके बताना है। चलिए हम देखते हैं यहाँ पे हल करते हैं। हल में देखिए यहाँ से एक पार्ट है और यहाँ से एक पार्ट है, प्लस पर से इधर प्लस पर से इधर, दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में कॉमन तेरह है, तो हम तेरह को ब्रैकेट से बाहर निकाल देंगे तो यहाँ क्या बचेगा, सात गुने ग्यारह, सात गुने ग्यारह प्लस तेरह को तो हम निकाल दिए तो यहाँ पे एक बचेगा, और यहाँ देखिए ए पर से इधर एक पार्ट है, यहाँ से इधर और यहाँ से इधर एक पार्ट है, और दोनों में कॉमन क्या है, तो इसमें भी पाँच है और इसमें भी पाँच है, ये संख्या दोनों में कॉमन है, तो इसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो इधर क्या बचेगा, सात गुने छः और पाँच को छोड़ देंगे, चार तीन दो और एक, प्लस इसमें तो एक हम पाँच को बाहर निकाल दिए हैं तो इसमें हम एक लिख सकते हैं। अब लिखेंगे तेरह और ग्यारह सत्ते सतहत्तर प्लस वन और पाँच, इसको गुना करेंगे हम। चलिए हम इसको गुना करते हैं, दो तिहाई छः और छः चौका चौबीस और चौबीस पंच एक सौ बीस, चौबीस छः एक सौ चौवालीस और एक सौ चौवालीस में हम सात से गुना करते हैं। चलिए हम एक बार और गुना करके चेक कर लेते हैं। दो तिहाई छः, छः चौका चौबीस और चौबीस पंच एक सौ बीस, चौबीस छः एक सौ चौवालीस और एक सौ चौवालीस में हम सात से गुना करते हैं। सात चौका अट्ठाईस, सात चौका अट्ठाईस, उनतीस, तीस और सात तीन दस, यानी कि एक सौ आठ आ गया, एक हज़ार आठ, सॉरी एक हज़ार आठ और प्लस का वन है तो वन। यहाँ पे लिखेंगे तेरह गुने सतहत्तर एक अठहत्तर और पाँच गुने एक हज़ार आठ एक तो एक हज़ार नौ हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ये दो संख्या का टुकड़ा है, ये दो संख्या का टुकड़ा है इसलिए भाज्य संख्या होगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यह दो संख्याओं का गुणनखंड है, लिखेंगे यह दो संख्याओं का गुणनखंड है इसलिए यह भाज्य संख्या है। ये आपको लिखना है, व्याख्या हमें करना था कि भाज्य संख्या कैसे है बताना है, तो, तो हम बता दिए हैं। चलिए मेरा सातवां नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन कहता है किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। मान कोई खेल का मैदान होगा उसके चारों ओर वृत्ताकार मैदान है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को अठारह मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान के एक चक्कर लगाने में रवि को बारह मिनट लगते हैं। मान लीजिए वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं। कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिल जाएगा। यानी क्वेश्चन मेरा है, रफ फॉर करके हम समझाते हैं। वृत्ताकार मैदान है और एक ही स्थान से रवि और सोनिया चलना प्रारंभ करती है और एक ही दिशा में रवि और सोनिया ऐसे चलना प्रारंभ करती है। और कहता है कि यहाँ से दोनों स्टार्ट करता है चलना, रवि और सोनिया। तो सोनिया को एक राउंड मारने में अठारह मिनट लगता है और रवि को एक राउंड मारने में बारह मिनट लगता है, समझे। तो कहता है कितने समय में वे दोनों प्रारंभिक स्थान पर पुनः मिल जाएंगे, कितने समय बाद। तो ये तो वास्तविक है कि अठारह से अठारह मिनट से कम मिनट में तो मिलेगा नहीं, समझे, क्योंकि ये अठारह मिनट में ये आ जाता है, सोनिया यहाँ पे आता है और रवि बारह मिनट में आ जाता है। तो ये अठारह और बारह से तो कम समय तो लेगा नहीं, अठारह और बारह से स्वाभाविक है कि अठारह और बारह से ज़्यादा मिनट लेगा, तो ज़्यादा है, तो अठारह और बारह है, तो अठारह और बारह से ज़्यादा मिनट लेगा। तो ज़्यादा करने के लिए क्या होता है, हमें एल सी एम निकालना पड़ता है, समझे। और अब कम समय कहीं लेता तो इसका हम एल सी एम निकालते तो कम तो लेगा नहीं, ये तो संभव ही नहीं है, क्योंकि जब भी समय लेगा, क्योंकि अठारह और बारह से ज़्यादा ही लेगा, या तो अठारह लेगा ना तो अठारह बारह से ज़्यादा लेगा, तो अठारह भी नहीं लेगा, तो ज़्यादा है। तो ज़्यादा करने के लिए हम एल सी एम निकालते हैं, क्योंकि किसी भी संख्या के एल सी एम बनाते हैं तो संख्या उतना ही रहता है ना, तो उससे ज़्यादा होता है। अब मौसम में क्या होता है कि उतना ही रहता है ना तो उससे कम होता है, तो हमें ज़्यादा में जाना है तो हमें एल एल सी एम निकालेंगे। तो आशा करता हूँ कि समझ गए होंगे। तो चलिए हम बनाते हैं। तो दोनों संख्या का हम एल सी एम निकालेंगे। एल सी एम अठारह और बारह, ये हो गया, ये निकालेंगे, मेरा फाइनली आंसर हो जाएगा। तो लिखते हैं अठारह का गुणनखंड दो गुने तीन गुने तीन तीन नौ तीन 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 नौ नौ दूना अठारह हो गया, और बारह है तो बारह को हो जाएगा दो गुने दो गुने तीन। तो इसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर गुने तीन, इसको लिख सकते हैं दो के पावर एक गुने तीन के पावर दो। तो हमें एल सी एम निकालना है, तो एल सी एम में क्या हो जाएगा, एल सी एम में क्या होता है कि दोनों में कॉमन हो और पावर अधिक वाला, तो दो इसमें भी है इसमें भी है, पावर अधिक इसका है इसका है, तो दो के पावर दो गुना दोनों में हो और पावर अधिक वाला, तो तीन के पावर दो का पावर अधिक है, ये हो गया। यानी कि इसको हम लिख सकते हैं दो दूना चार और तीन तिहाई नौ, यानी कि चार नमा छत्तीस, यानी कि ये छत्तीस मिनट के छत्तीस मिनट में दोनों प्रारंभिक स्थान पर पुनः ये मिलेंगे छत्तीस मिनट पर। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि ये सवाल समझ में आ गया होगा। चैप्टर एंड हो गया, लिख देते हैं हैप्पी एंड। फ्रेंड्स उम्मीद है कि ये मेरा सवाल समझ में आया होगा आप लोगों को जो हम बनाए हैं। तो ये आप, आपको प्रैक्टिस आपको करना है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। परीक्षा में इसे ऑब्जेक्टिव भी रहता है और सब्जेक्टिव भी रहता है, तो इसको आपको छोड़ना नहीं है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।